Hello friends, welcome to the YouTube channel Smart Tech Platform. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग pm kisan samman nidhi yojana के बारे में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, pm kisan samman nidhi yojana में उन सभी किसानों के बारे में बात करने वाले हैं जो सीएससी से या खुद से online आवेदन किए थे। उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। उनका जो है pm kisan का नया बेनिफिशरी लिस्ट जारी हो चुका है और जो सीएससी से या खुद से online आवेदन किए थे उन सभी किसानों का नाम भी आ गया है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कि जो सीएससी से या खुद से online आवेदन किए थे वो बेनिफिशरी लिस्ट में अपना नाम किस तरह देख सकते हैं और अगर उनका नाम है तो उसको pm kisan का लाभ कब तक मिलेगा, अगर नाम नहीं है तो उनको क्या करना पड़ेगा। और आपको आज लाइव प्रूफ के साथ दिखाएंगे कि एक किसान भाई का तीन दिन के अंदर ही pm kisan का जो है बेनिफिशरी लिस्ट में नाम आ गया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको pm kisan का beneficiary status आप किस तरह से चेक कर सकते हैं, आपका नाम है नहीं वो वाला बताते हैं। फिर आपको दिखाएंगे कि एक किसान भाई का तीन दिन के अंदर ही जो है, तीन दिन या पाँच दिन लगा होगा शायद, के अंदर ही उनका बेनिफिशरी लिस्ट में नाम आ गया है। तो चलिए आपको बताते हैं कि आप बेनिफिशरी लिस्ट में नाम किस तरह चेक कर सकते हैं। तो आपको इसको चेक करने के लिए आपको pm kisan का जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसमें आना पड़ेगा, P M Kisan dot G O V dot in. सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ओपन कर लेना है, फिर आपको सर्च करना है P M Kisan dot G O V dot in. Search करने के बाद आपको pm kisan का जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसमें आ जाइएगा। फिर आपको फार्मर कॉर्नर पर क्लिक करना होगा। इसमें क्लिक करने के बाद आपको चौथा नंबर ऑप्शन पर मिल जाता है beneficiary status. यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसमें आपको क्लिक करना होगा। इसमें जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा एक नया पेज ओपन होगा। वहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अपना स्टेट सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, sub district, block, village select करना होगा। तो चलिए एक एक करके सिलेक्ट करके आगे आपको बताते हैं। तो सबसे पहले आप अपना स्टेट सिलेक्ट कर लीजिए। स्टेट सिलेक्ट करने के बाद आपको दूसरा नंबर ऑप्शन पर डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेते हैं। फिर आपको अपना सब डिस्ट्रिक्ट जो है उसको सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको अपना ब्लॉक जो है उसको सिलेक्ट कर लेना है। फिर अपना विलेज जो है आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर लास्ट में आपका टोटल डिटेल सिलेक्ट करने के बाद गेट रिपोर्ट रिपोर्ट पर आपको क्लिक करना है। इसमें जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा आपका जो है लिस्ट आ जाएगा। यहाँ पर आपका जैसे मान लीजिए आपका नाम है अनीस, ए से शुरू होता है तो आपका जितना ए से है फर्स्ट पेज में मिल जाएगा। फिर आपका बी से शुरू होता है तो बी से मिल जाएगा। ऐसे करके पूरा आपका लिस्ट दिया हुआ है। तो जिस नाम से आपका शुरू होता है वह नाम आपको देख लेना है उसी से। यहाँ पर दो लिस्ट दिया हुआ है, दो लिस्ट में आपका नाम मिल जाएगा यहाँ पर। तो इस तरह से आप अपना लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं। तो आपका यहाँ पर मान लीजिए इस पेज में आपका नाम नहीं है तो आपका मान लीजिए सेकंड पेज आपको जाना है तो इसमें सेकंड वाला क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर दो ही पेज दिया हुआ है तो दो पेज का आपका आ गया। अगर इसमें भी नहीं है, मान लीजिए और पेज दिया हुआ है तो उसमें जैसे यहाँ यहाँ पर थ्री लिखा हुआ रहेगा तो थ्री पर क्लिक कीजिएगा, आगे का पेज आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से आप अपना बेनिफिशरी लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं। तो अब आपको बताते हैं कि एक किसान भाई का जो है पाँच दिन में शायद जो है उनका वेरीफाई हो गया है। तो चलिए आपको दिखाते हैं उस किसान भाई का पहले स्टेटस दिखाएंगे, फिर आपको दिखाएंगे कि आपका जो है बेनिफिशरी लिस्ट में भी उनका नाम जो है आ गया है। तो फ्रेंड्स, ये किसान भाई का स्टेटस है, यहाँ पर आप देख सकते हैं नाम दिया हुआ है हंजा कनवार, फिर इनका स्टेट राजस्थान है, डिस्ट्रिक्ट राजमंडा, विलेज मंडारी ग्वालिया। फिर इनका देखिए रजिस्ट्रेशन डेट, रजिस्ट्रेशन डेट चौबीस पाँच दो हज़ार बीस है, मतलब इसी महीने का जो है चौबीस तारीख को अप्लाई किए थे। आज हो गया तारीख, आज तारीख है अट्ठाईस तारीख, आज अट्ठाईस तारीख है, चौबीस तारीख को रजिस्ट्रेशन डेट दिखा रहा है, तो अट्ठाईस तारीख है, चार दिन के अंदर ही जो इनका है मतलब pm kisan का बेनिफिशरी लिस्ट में इनका नाम आ गया है। तो चलिए बेनिफिशरी लिस्ट में इनका नाम दिखा देते हैं। यहाँ पर नाम देख लीजिए हंजा कनवार, फिर स्टेट देख लीजिए राजस्थान, राजमंडा डिस्ट्रिक्ट, विलेज हो गया मंडारी ग्वालिया। तो चलिए आपको दिखाते हैं इनका बेनिफिशरी लिस्ट में भी नाम आ गया है। तो बेनिफिशरी लिस्ट में आपको यहाँ पर मेरा सिलेक्ट किया हुआ ही है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं state Rajasthan, district Rajamunda, sub district Rajamunda, फिर ब्लॉक राजमंडा, फिर विलेज जो है मंडारी ग्वालिया। यहाँ पर पहले ही हम सिलेक्ट करके रख लिए हैं। तो उनका नाम था हंजार, यहाँ पर हंजा कनवार। तो चलिए वहाँ पर इनका नाम दिखा, यहाँ पर आपको दिखा देते हैं हंजा कनवार। सेकेंड लिस्ट है, फर्स्ट लिस्ट में जाना होगा। यहाँ पर देखिए सैंतीस नंबर पर यहाँ पर देख सकते हैं हंजा कनवार, उन्हीं का उन्हीं का नाम है। एक नहीं नहीं छत्तीस नंबर वाला है, ये उनका है। यहाँ पर देख सकते हैं हंजा कनवार नाम लिखा हुआ है, तो उनका लिस्ट में नाम आ गया है। यहाँ पर जो स्पेलिंग है वहाँ पर भी आपको दिखा देते हैं, ये स्पेलिंग होगा H A N J K N W A R, इसी तरह लिखा हुआ है। यहाँ पर आप देख आप देख सकते हैं।
यहाँ पर लिखा हुआ है Hanza Kanwar, H N J A K N W R, capital letter, letter में यहाँ भी लिखा हुआ है, वहाँ भी लिखा हुआ है हंजा कनवार। तो उनका बेनिफिशरी लिस्ट में भी नाम आ गया है। ये चार दिन के अंदर ही इनका बेनिफिशरी लिस्ट में नाम आ गया है। इनको जो है अब pm kisan का लाभ है मिलने वाला है। तो जिनका बेनिफिशरी लिस्ट में नाम है उनका एक से डेढ़ महीना के अंदर जो है पैसा जो है pm kisan का लाभ है वो मिल जाएगा। और जिनका लिस्ट में नाम नहीं आया है वो उनको क्या करना होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अप्लाई किए हैं, वेरीफाई अगर आपके स्टेट में शुरू हो गया है तो आपको कम से कम एक सप्ताह पंद्रह दिन वेट कर लेना है, आपका वेरीफाई हो जाएगा। अगर नहीं होता है तो पर भी आप अपना ब्लॉक में जाकर एक बार तहसील कार्यालय में जाकर लेखापाल से आप भेंट कर लीजिए कि मेरा वेरीफाई नहीं हो रहा है, सबका वेरीफाई हो गया है, तो वहाँ पर जाकर आप कंप्लेन दीजिएगा, आपका वेरीफाई हो जाएगा और आपका बेनिफिशरी लिस्ट में भी नाम आ जाएगा। जैसे ही बेनिफिशरी लिस्ट में नाम आ जाएगा आपको पैसा जो है मिलने लगा लगेगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। थैंक्स।